Technical yogi चैनल से बहुत सारी गर्ल्स और महिलाएं भी जुड़ी हुई है जो बार बार कमेंट में कहती है कि सर कुछ Cooking Channel के लिए भी टिप दे दिया करें। तो आज की वीडियो में मैं कंप्लीट बताने वाला हूं कि अगर आपका एक Cooking Channel है तो आप जीरो सब्सक्राइबर से अपने Cooking Channel को कैसे ग्रो कर सकते हैं। और जरूरी नहीं है कि आप एक महिला हैं, आप एक गर्ल हैं, अगर आप बॉयज हैं और आप कुकिंग में इंटरेस्टेड हैं तो भी आप अपने चैनल को ग्रो कर सकते हैं। ये जरूरी नहीं होता है कि महिला ही Cooking Channel बनाए। YouTube पर बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जो कि बॉयज़ हैं लेकिन उनके Cooking Channel काफ़ी फेमस है। इवन अगर मैं मेरी बात करूं तो मैं भी बहुत ज़्यादा कुकिंग करता हूं, मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है। वो अलग बात है कि मुझे इतना टाइम नहीं मिल पाता कि मैं कुकिंग का चैनल बना लूँ, लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि आप कुकिंग के चैनल को कैसे ग्रो कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ योगी योगेंद्र, आप देख रहे हैं technical Yogi, no drama no clickbait only tech. देखिए दोस्तों, Cooking Channel को ग्रो करना है, सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज बता दूं, अगर आपको सच में कुकिंग में इंटरेस्ट है तो ही आप Cooking Channel बनाइए। अगर आपको खाना बनाना अच्छा लगता है तो, क्योंकि जो चीज अच्छी नहीं लगती ना उसमें आप लंबे टाइम तक काम नहीं कर पाते और फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। अब करते हैं यहाँ पे टिप्स की बात। मैं जेन्युइन टिप्स दूंगा, कोई भी शॉर्ट तरीका नहीं बताऊंगा जिससे आपके चैनल को नुकसान हो। सबसे पहला देखिए, खाना जो होता है ना उसके बारे में एक बात कही गई है कि खाना पहले आंखों से ऐसे देखा जाता है। आंखों ने खाना देखा, आंखों में लग जाता है कि यार खाना वाकई में डिलीशियस है, मजा आ गया। उसके बाद खाना पास आता है और नाक जो होती है ना वो काम करती है, उसको सूंघती है खाने में, आहा क्या अरोमा आ रही है, क्या खुशबू आ रही है। और उसके बाद वो मुंह में जाता है, उसके बाद हम उसका स्वाद चखते हैं। यानी स्वाद जो होता है ना वो तीसरे नंबर पर है, फर्स्ट नंबर पर है आंखों से हम खाने को देखते हैं। यानी कुल मिलाकर आपका जो थंबनेल है वो बहुत ही ज्यादा बढ़िया होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे Cooking Channel है मैंने देखे हैं, बिल्कुल नए नए चैनल है, वो कुकिंग के टिप्स भी बहुत अच्छा बता रहे हैं लेकिन उनके थंबनेल में बिल्कुल भी दम नहीं है। अगर आप Cooking Channel बनाते तो आपका थंबनेल बहुत बेहतरीन होना चाहिए, एक एचडी क्वालिटी का, एक बढ़िया एकदम, जैसे मान लो प्लेट में आपने कोई चीज सर्व की हुई है तो बढ़िया तरीके से वो सर्व की हुई होनी चाहिए और एकदम उभरा हुआ आना चाहिए वो थंबनेल पर, ताकि देखने में लगे यार ये तो डिलीशियस है, ये तो मुझे बना के खाना ही है, और सामने वाला उस रेसिपी पे क्लिक करके आपकी रेसिपी को देख ले। ये पहला टिप है। अब बात करते हैं दूसरे टिप की। यहां पर बहुत सारे लोग लेंदी वीडियो बना देते हैं। मान लीजिए पोहा बनाने की कोई रेसिपी है, वही बारह मिनट की बना दी। यहाँ पर कुकिंग की जो रेसिपी मतलब वीडियो है वो थोड़ी कम लेंदी बनाइए, आप फटाफट क्विक से आप बता दीजिए कि आप इस इस तरीके से करेंगे। यहाँ पे एक जमाना था जब वीडियो बनाते थे लोग कहते थे ये इंग्रेडिएंट्स, ये इंग्रेडिएंट्स, ये इंग्रेडिएंट्स। अभी उसमें टाइम आप खर्च मत कीजिए, आप फटाक से इंग्रेडिएंट बताइए और जब इंग्रेडिएंट्स को आप यूज कर रहे हैं तभी आप बता दीजिए कि इसमें इतना हल्दी डलेगी, एक चम्मच धनिया डलेगा, बस उसी वक्त बताते रहिए। इवन आपके जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन है ना उसमें आप इंग्रेडिएंट्स लिख सकते हैं और उनकी मात्रा लिख सकते हैं। अगर यूजर को ज्यादा जानने का वो इच्छुक होगा तो आपके डिस्क्रिप्शन में जा सकता है। आप बस वीडियो में फटाफट से क्विकली बता दें कि ये इंग्रेडिएंट मैंने इतने इतने यूज किए, ज्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन देख सकते हैं। दूसरा, अब जब आप खाना बना रहे हैं तो स्टेप बाय स्टेप बताएं लोगों को कि भाई ये स्टेप है, ये स्टेप है, ये स्टेप है। बीच बीच में आप एक चीज और भी बताते रहें, अगर आपको लगता है कि यार ये वाला जो रेसिपी है इसको बनाने में ये ये दिक्कतें आती हैं, तो आपको लगेगा कि यार दिक्कतें आती है तो बाकी लोगों को भी आती होगी, तो उनकी दिक्कतें भी सॉल्व करते हुए चलें कि भाई अगर मान लो कोई आलू उबाल रहे हैं और आपको लगता है कि यार आलू को ज्यादा उबालेंगे तो ये दिक्कत आएगी, तो आप बताएं कि इस तरह से आप उबालें।
और यहाँ पे एक टिप और दूंगा, जब आप वीडियो मेकिंग की बात करते हैं कुकिंग में, तो सबसे पहले जो रेसिपी आपने तैयार की है उसको सर्व करके बिल्कुल अच्छे से सबसे पहले वीडियो में वही दिखाएं कि देखिए ये है रेसिपी और ये इसकी क्वालिटी है। मान लो आलू की टिक्की आपने बनाई तो आप बिल्कुल दिखाएं कि देखो कितनी करारी है, कितनी गजब की आवाज आ रही है, फोक से उसको ऐसे कर करके दिखाएं कि देखिए कितनी क्रंची टिक्किया है, आज मैं आपको यही रेसिपी बनाना सिखाऊंगी या सिखाऊंगा। यानी ऑडियंस को पहले ही पता लग जाएगा कि यार मैं ये वीडियो देखूंगा तो मुझे कितना गजब का रेसिपी बनाना आ जाएगा। रेसिपी को आप पहले ही शो करें और फिर आप स्टेप बाय स्टेप उसको बताते हुए चले। इसके अलावा एक चीज का और ध्यान रखें, यहाँ पे कुछ सीजनल रेसिपी होती है, जैसे फेस्टिवल चलते रहते हैं इंडिया में अलग-अलग, हर फेस्टिवल पे कुछ रेसिपीज बहुत पॉपुलर होती है, तो उनको भी आप जरूर बनाएं। अब वो आपको पता कैसे चलेगी, तो देखिए गूगल ट्रेंड्स के बारे में मैंने आपको बताया था पहले भी, आप गूगल पे सर्च कीजिएगा गूगल ट्रेंड्स और वहां पे आप कीवर्ड रिसर्चिंग कर सकते हैं और आप पिछले साल का कर सकते हैं। मान लीजिए अभी चल रहा है फरवरी, फरवरी 2021, तो आप देख सकते हैं फरवरी 2020 में जब आप कुकिंग की कैटेगरी डालेंगे गूगल ट्रेंड्स पे तो आपको पता लग जाएगा कि कौन कौन सी रेसिपी उस टाइम ज्यादा चली थी, ज्यादा वायरल हुई थी, ज्यादा सर्च हुई थी। तो इससे आपको पता लग गया कि यार इस मौसम में या इस सीजन के अंदर ये वाली रेसिपी ज्यादा सर्च होती है, इस फेस्टिवल पर ये वाली रेसिपी ज्यादा सर्च होती है, तो इस साल हम वह रेसिपी बनाएंगे और जब पहले ही बना लेंगे 2-3 दिन पहले, ताकि जब लोग सर्च करें फेस्टिवल पर तो आपकी रेसिपी आगे आए, सर्च में आए। और एक सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन अच्छे से काम करना चाहिए आपकी वीडियो में, यानी आपका टाइटल टैग डिस्क्रिप्शन बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि कुकिंग एक ऐसा चैनल है, कुकिंग की रेसिपी जो है ना, रेसिपी लोग सर्च करते हैं बाकायदा। मान लो मुझे शाही पनीर बनाना है तो मैं सर्च करूंगा बाकायदा, ऑमलेट बनाना है सर्च करूंगा मैं, जो भी किसी को कुछ भी बनाना है वो सर्च करके देखता है। अब यहां पर एक टिप और देता हूं टाइटल पे। अगर मान लीजिए आपका थंबनेल बहुत बेहतरीन है, आपने वीडियो बहुत अच्छे बना लिए, आपने रेसिपी पहले शो कर दी, स्टेप बाय स्टेप आपने बता दिया, लेंथी भी आपने नहीं बनाई, थोड़ा एंटरटेनमेंट भी कर सकते हैं वीडियो के अंदर, काफी अच्छे से एंटरटेन भी कर सकते हैं, एंटरटेन करते हुए भी आप रेसिपी बना सकते हैं, बोरिंग ताकि ना बनाए वीडियो को। लेकिन टाइटल में आपको एक चीज ध्यान देनी है, जैसे मान लीजिए आज शाही पनीर की मैं बात कर रहा हूं, तो लोग दो तरीके से सर्च करते हैं भारत के अंदर, पाकिस्तान के अंदर या जो आसपास की कंट्री है। एक तो लिखेंगे how to make shahi paneer, English में लिखेंगे, मेरा मतलब कहने का ये, तो आप जो टाइटल देते हैं उसमें पहला कीवर्ड आपका इंग्लिश में होना चाहिए और उसके बाद फॉरवर्ड स्लैश लगाएं, उसके बाद इंग्लिश में लिखें, जो रोमन भाषा होती है अपन मैसेज करते हैं कि शाही पनीर कैसे बनाएं, यानी इंग्लिश और इंग्लिश दोनों का प्रयोग करें आप, इससे आपका लॉन्ग टेल कीवर्ड बन जाएगा और एसईओ में भी ज्यादा इसका बेनिफिट होगा। इस तरह से अगर आप cooking channel बनाएंगे, थोड़ा कंसिस्टेंसी भी रखें cooking channel बनाए तो आप, ऐसा नहीं है कि आप कभी कुछ बना दे कभी कुछ, सीजन पर थोड़ा ध्यान दे कि दिवाली है तो यार मैं मिठाइयां ज्यादा बनाऊंगी या ये ज्यादा बनाऊंगी। एक चीज यहाँ पे और कर सकते हैं, अगर आप कुकिंग में बहुत अच्छे महारथी हैं, आप अच्छे अच्छे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, तो आप एक्सपेरिमेंट वाले वीडियो जरूर बनाएं कुकिंग के अंदर कि भैया रात की रोटी बच जाए तो ये डिश बना लीजिए, या बच्चों के नाश्ते के लिए 5 मिनट में तैयार हो जाता है ये स्नैक्स, कुछ इस तरह से जो क्लिक बैट थंबनेल्स होते हैं और क्लिक बैट रेसिपी बोल सकते हैं आप इनको, इस तरह का आप जरूर अटेम्प्ट करें। लगातार आप वीडियोस डालते रहें, बिल्कुल भी निराश नहीं हो, क्योंकि YouTube पर थोड़ा सा टाइम लगता है, अभी बहुत ज़्यादा कंपटीशन है कुकिंग में भी, और धीरे धीरे ये चल जाएगा। और ऐसा नहीं है आप घबराएं नहीं, अभी लॉकडाउन में बहुत सारे recipe channel है जो आगे उभर कर आए हैं। इस तरह से आपका जो cooking channel है वो जरूर ग्रो करेगा अगर ये सारी टिप्स आप फॉलो करेंगे तो। किसी भी शॉर्ट तरीके के चक्कर में ना पड़े, ये जो मैंने आपको बताया यही जेन्युइन टिप्स है। अगर video पसंद आई है video को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक करें। इसी तरह के वीडियोज मैं आपके लिए हमेशा बनाता रहता हूं। मैं मिलता हूं आपसे फिर किसी नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।